मीनू की माँ को बकरी पालने का बड़ा शौक था। शादी के बाद वो एक बकरी खरीद कर घर लाई थी। उसके बाद मीनू का जन्म हुआ और मीनू भी उसी बकरी के साथ खेलने लगी। लेकिन उसके बाद ही मीनू की माँ इस दुनिया को छोड़कर चली गई। मीनू के पिता ने दूसरी शादी की और मीनू की सौतेली माँ शीतल घर में आ गई।
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे।
शीतल को बकरियों से सख्त नफरत थी। मुझे बकरियाँ पसंद नहीं है। सुनिए जी, आप इस बकरी को बेच दीजिए। मीनू के पिता हरिहर ने कहा।
अरे नहीं नहीं, मीनू की माँ बड़े प्यार से इसे पालती थी। मीनू को भी इससे लगाव है। वैसे ही मीनू माँ को खोकर बहुत अकेली पड़ गई है। उसे खेलने दो ना इस बकरी के साथ।
शीतल ने हरिहर से और जबान नहीं लड़ाई, लेकिन मन ही मन वो खफा हो गई। मीनू की माँ से अभी तक इतना ही लगाव है तो मुझसे शादी क्यों किया? ठीक है, मैं भी दिखाती हूँ कि इस घर की असली मालकिन है कौन। अगले दिन हरिहर सुबह सुबह काम पर निकल गया और उसके बाद शीतल ने मीनू को बुलाया। मीनू, अरे ओ मीनू, इधर आ कलमुही, जल्दी आ। नई माँ के बुलाने पर वो शीतल के पास गई। माँ, आप मुझे बुला रही थी? हाँ, क्या कर रही थी तू? बकरी को दाना डाल रही थी माँ। ओफो, बकरी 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 के अलावा और कुछ नहीं है क्या तुम लोगों की ज़िंदगी में? जब से मेरी माँ मर गई है तब से वो बकरी भी दुखी है, इसीलिए उसका ध्यान रखना पड़ता है। वो सब मुझे नहीं पता, उस बकरी को बेचना पड़ेगा। नहीं नहीं, उसे मत बेचिए, मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ। ठीक है, नहीं बेचूँगी, लेकिन उसके बदले तुझे इस घर का सारा काम करना पड़ेगा। ठीक है माँ, मैं मैं कर दूँगी। शीतल ने ऐसे मीनू को डरा दिया और शीतल मीनू से सारा काम करवाने लगी। मीनू सुबह से लेकर रात तक मेहनत करने लगी। खाना बनाने से लेकर बर्तन साफ़ करने तक मीनू सब कुछ करने लगी। शीतल बस आराम करने लगी। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए और उसके बाद एक दिन हरिहर ऑफ़िस से घर लौटा और बोला,
मुझे काम के सिलसिले में दो महीने के लिए बाहर जाना होगा। तुम घर संभाल लोगी ना शीतल?
हाँ हाँ क्यों नहीं? आप तो वैसे भी घर पर नहीं रहते हो, घर तो मैं ही संभालती हूँ। हरिहर निश्चिंत होकर अगले दो महीने के लिए बाहर चला गया। शीतल ने मीनू को कुछ खरीदने के लिए दुकान पर भेज दिया। तभी घर के बाहर एक कसाई आया।
आ, घर पर कोई है क्या?
हाँ बताओ, क्या काम है?
आ, मैं एक कसाई हूँ। एक हफ़्ते में bakra eid है इसलिए मैं बकरियों की तलाश में हूँ। आपके घर में एक बकरी है ना? मुझे गाँव वालों ने बताया। मैं उसी बकरी को खरीदने आया हूँ। क्या आप मुझे आपकी बकरी बेचेंगे?
शीतल की तो लॉटरी लग गई। वो तो कब से उस बकरी से छुटकारा पाना चाहती थी। हाँ हाँ क्यों नहीं बेचेंगे? वैसे कितना पैसा देंगे आप?
दस हज़ार रुपए दूँगा।
अरे वाह, ठीक है, आप ले जाइए उस बकरी को। शीतल ने दस हज़ार रुपए के बदले बकरी बेच दी। कुछ देर बाद मीनू घर लौटी और बकरी को ढूँढने लगी। कहाँ है तू? रानी? रानी कहाँ है तू?
बहुत देर ढूँढने के बाद भी रानी नहीं मिली तो मीनू उदास हो गई। क्या हुआ? घर का काम कौन करेगा? रानी नहीं मिल रही है माँ। मिलेगी कैसे? उसे तो मैंने बेच दिया है। बेच दिया है? किसके पास और क्यों? कसाई के पास। अब bakra eid में तेरी रानी की बिरयानी बनेगी। <laughs> आपने ऐसा क्यों किया माँ? क्योंकि पैसे मिले मुझे पूरे दस हजार। ये आपने बहुत गलत किया माँ, बहुत गलत किया। ये कहते हुए मीनू दौड़कर वहाँ से चली गई और बाजार में कसाईयों की दुकान पर घूमने लगी। घूमते घूमते उसे एक कसाई की दुकान पर रानी दिखी। रानी, तू यहाँ है? मीनू को देखकर रानी खुशी से छटपटाने लगी। तभी कसाई ने कहा,
ए लड़की, कौन है तू? भाग यहाँ से।
ये मेरी बकरी है, मैं इसे वापस लेने आई हूँ।
बड़ी आई वापस लेने, लेना ही है तो चालीस हजार रुपए ला और इसे ले जा।
चालीस हजार? लेकिन आपने तो इसे सिर्फ दस हजार रुपए के बदले खरीदा है।
तो क्या हो गया, इसे ही तो व्यापार कहते हैं। जा भाग यहाँ से।
कसाई ने मीनू को वहाँ से भगा दिया। मीनू रोते हुए नदी के किनारे जाकर बैठ गई। अब मैं क्या करूं? चालीस हजार रुपए मैं कहाँ से लाऊँगी? माँ, आप जब से मुझे छोड़कर गई हो तब से हमारे बुरे दिन शुरू हो गए। माँ, आप क्यों हमें छोड़कर चली गई? सौतेली माँ ने मीनू को बेच दिया। अब मैं कैसे उसे वापस लाऊँगी, कैसे? तभी वहाँ एक छोटा सा बकरा आया और मीनू के सामने आकर खड़ा हो गया। मीनू ने ऐसा बकरा कभी नहीं देखा था, क्योंकि इस बकरे के दो सर थे। अरे, एक बकरे के दो मुंह, ये कैसे हो सकता है? ये तो चमत्कार है। ये तो मेरे साथ खेलना चाहता है। लगता है ये भी मेरी ही तरह अकेला है। मैं इसे घर ले चलती हूँ। मीनू उस छोटे से बकरे को गोद में उठाकर घर ले गई और चुपके से अपने बिस्तर के नीचे रख दिया। यहाँ चुपचाप रहो, शोर मत मचाना, नहीं तो मेरी सौतेली माँ तुम्हें भगा देगी। मैं रात को तुम्हें खाना लाकर दूँगी। रात हो गई। मीनू ने अपने हिस्से की रोटी उस दो मुंह वाले बकरे को दी और एक चमत्कार हो गया। उस बकरे ने एक मुंह से रोटी खाई और एक मुंह से सोने का एक सिक्का निकाला। अरे ये क्या, सोने का सिक्का? ये तो jadui do muh wala bakra है, लेकिन ये कैसे हो सकता है? मीनू को यकीन ही नहीं हुआ। उसने फिर से उस बकरे को रोटी खिलाई। फिर से बकरे ने दूसरे मुंह से सोने का सिक्का निकाला। रोटी खत्म हो गई। वो उस बकरे को एक एक बिस्किट खिलाती गई और वो बकरा दूसरे मुंह से सोने का सिक्का निकालता गया। सुबह होते होते मीनू के पास बहुत सारे सोने के सिक्के जमा हो गए। मीनू दौड़कर बाजार गई और कसाई से सोने के एक सिक्के के बदले रानी को छुड़ा लिया। लेकिन इधर रसोई में बिस्किट खत्म देखकर शीतल गुस्सा हो गई। सारी बिस्किट खत्म कर दी, ये लड़की है या चुड़ैल? आज आने दो उसे।
इतने में मीनू रानी को लेकर घर लौटी और ये देखकर शीतल और गुस्सा हो गई और मीनू को मारने के लिए आगे बढ़ी। लेकिन अब रानी भी शीतल से परेशान हो चुकी थी। रानी ने शीतल को अपने सींगों से ऐसा धक्का मारा कि शीतल गिर पड़ी। अरे बाप रे, मार डाला, हाय, मर गई रे, मर गई। तभी वहाँ हरिहर आ गया।
क्या हो रहा है ये सब? मेरा काम खत्म हो गया, इसलिए मैं जल्दी वापस चला आया। लेकिन यहाँ के मैं ये क्या देख रहा हूँ?
मीनू ने अपने पिता से सब कुछ कहा। हरिहर भी शीतल से गुस्सा हो गया।
शीतल, मैंने तुमसे इसलिए शादी की थी कि तुम मीनू का ख्याल रख सको, लेकिन तुम तो उसे परेशान कर रही हो। तुमने रानी को बेच दिया। और नहीं, मैं तुमसे अलग होना चाहता हूँ।
शीतल डर गई और उस दिन से वो बदल गई। लेकिन मीनू ने दो मुँह वाले बकरे के बारे में किसी से नहीं कहा। उसे पता था कि उसकी सौतेली माँ कभी भी पलट सकती है। इसीलिए मीनू ने उस दो मुँह वाले बकरे को छुपा कर रखा, क्योंकि वो ये मानने लगी थी कि वो बकरा कोई साधारण बकरा नहीं, बल्कि उसकी माँ की देन है, और वो खुशी खुशी ज़िंदगी बिताने लगी। ब्रह्मपुर नामक गाँव में एक पाखंडी बाबा का आश्रम होता है। उस गाँव के सभी लोगों का बाबा पर बड़ा विश्वास था। वो अपनी परेशानियों का हल ढूँढने या झाड़ फूंक करवाने बाबा के पास जाते थे। वो पाखंडी बाबा उन सीधे साधे लोगों को अंधविश्वास में फंसाकर उनसे पैसे ऐंठता रहता है।
आयुष्मान भव।
बाबा, मैं कई सालों से औलाद सुख के लिए तड़प रहा हूँ। मेरी शादी को दस साल हो गए, लेकिन लेकिन अभी तक मेरे घर बच्चे की किलकारियों से वंचित है। कृपा करके हमें कोई ऐसा रास्ता दिखाएँ कि मेरी बीवी की सूनी गोद जल्द ही भर जाए।
इसके लिए तुझे बकरी की बलि देनी होगी। बोल, तू तैयार है?
लेकिन बलि देना तो पाप है ना बाबा।
मूर्ख, अब तू तय करेगा कि क्या सही है और क्या गलत।
इन्हें माफ़ कर दीजिएगा बाबा जी, इनसे भूल हो गई। हम बच्चे के लिए कुछ भी करेंगे, बलि भी देंगे।
तो ठीक है, कल आश्रम में बलि चढ़ाने का महायज्ञ है। कल बकरी लेकर आ जाना, कल ही हम उसकी बलि देंगे और तुम्हें सारे कष्टों से छुटकारा मिल जाएगा। सुनो शिष्य, कल के महायज्ञ में बलि चढ़ाने के लिए एक बकरी का इंतज़ाम किया जाए।
जो आज्ञा बाबा जी, हम अभी जाकर बकरी का इंतज़ाम करते हैं। लेकिन अगर आप बुरा न माने तो मैं क्या आपसे कुछ पूछ सकता हूँ बाबा जी?
पूछो वत्स, क्या पूछना है?
अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए बकरी की बलि देने वाली बात मुझे कुछ समझ नहीं आई। क्या किसी की बलि देना ज़रूरी है?
बलि देने से भगवान प्रसन्न होते हैं और हमारी सारी मनोकामना पूर्ण होती है।
माफ़ करना बाबा जी, लेकिन आपकी इस बात से मैं सहमत नहीं हूँ। समस्त सृष्टि के जन्मदाता और मृत्युदाता तो ईश्वर हैं। फिर अबोध प्राणी की बलि लेकर आखिर वो कैसे प्रसन्न हो सकते हैं? और किसी की जान लेना तो पाप ही होता है ना बाबा जी?
और किसी की जान लेकर कोई भी कामना पूर्ण नहीं होती। खामोश! तुम दोनों ये क्या अनाप शनाप बक रहे हो? मेरे आश्रम में तुम दोनों को मेरे जैसा महात्मा बनना है या नहीं? बनना है बाबा जी, बनना है। तो फिर जो मैं कहूँ उसका पालन करो। अब जाओ और बलि के लिए बकरी लेकर आओ। जी बाबा जी, जैसी आपकी आज्ञा।
इसके बाद वो दोनों बलि के लिए बकरी खरीदने निकल पड़ते हैं। रास्ते में चलते चलते वो दोनों शिष्य आपस में बात करते हैं।
रामू, बलि देने के लिए बकरी का इंतज़ाम करके हम दोनों कहीं किसी पाप के भागीदारी तो नहीं बनने जा रहे। श्यामू, मुझे भी यही लग रहा है। अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए किसी निर्जीव की बलि देना ठीक बात नहीं है। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो रामू, लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं? बाबा जी से सिद्धि प्राप्त करने के लिए हमें अपना मुँह बंद रखना होगा। हाँ, और वो जो कहें उनकी बात को मानना होगा।
कुछ ही देर बाद वो दोनों शिष्य बात करते हुए देनदार के घर पहुँच जाते हैं। उस घर के बाहर कुछ बकरियाँ बंधी हुई होती हैं। उन दोनों शिष्यों को आता देख काली और गोरी बकरी आपस में बात करने लगती है। देखो झुमरी, वहाँ देख, हमें खरीदने कौन आ रहा है? हमें नहीं, सिर्फ़ मुझे। ये साधु मुझे खरीदने आ रहे हैं, क्योंकि मैं तुझसे ज़्यादा सुंदर भी हूँ और तंदुरुस्त भी। वो सब तो ठीक है, लेकिन ये दोनों साधु तुम्हें खरीद के करेंगे क्या? वो मुझे अपने आश्रम में ले जाकर मेरी खूब सेवा पानी करेंगे। हर रोज मुझे ताज़ा ताज़ा हरा हरा चारा खिलाएँगे, मेरे साथ खेलेंगे, मेरा ध्यान रखेंगे और फिर मैं भी इन्हें ढेर सारा ताज़ा ताज़ा दूध दूँगी। अरे वाह, फिर तो बड़ी ही किस्मत वाली बकरी होगी वो, जिसे ये साधु बाबा अपने साथ ले जाएँगे। हाँ, और वो खुशकिस्मत बकरी मैं ही हूँ, देख लेना तुम, वो मुझे ही अपने साथ लेकर जाएँगे। हाँ। उन दोनों बकरियों को तो यही लग रहा था कि ये दोनों साधु बाबा है और उन्हें खरीद कर आश्रम में ही ले जाएगा, मगर वो इस बात से बिल्कुल अनजान थी कि ये पाखंडी बाबा के दो शिष्य थे और वो तो बकरी बलि देने के लिए लेकर जाने वाले हैं। फिर वो दोनों शिष्य देनदार लखन से मिलते हैं।
बाबा जी की जय। पाए लागू महाराज, कहिए महाराज, आज यहाँ कैसे आना हुआ? दरअसल बात यह है, बाबा जी ने हमें यहाँ एक बकरी खरीदने के लिए भेजा हुआ है, मगर बकरी सुंदर होने के साथ साथ तंदुरुस्त भी होनी चाहिए।
सुना तुमने काली बकरी, उन्हें खूबसूरत और तंदुरुस्त बकरी की ही तलाश है और वो तो बस मैं हूँ।
तब तो महाराज आप मेरी वो गोरी बकरी ले जाइए, वो खूबसूरत भी है और तंदुरुस्त भी है।
देखा, मैं ना कहती थी कि वो मुझे ही ले जाएँगे। यार, तू तो सच में बड़ी ही किस्मत वाली है। <laughs> वो तो मैं हूँ ही। <laughs>
ये लीजिए आपकी बकरी के पैसे। शुक्रिया महाराज। माफ़ करना महाराज, मैं एक बात बताना तो भूल ही गया। ये बकरी हर रोज आठ किलो दूध देती है। अरे हमें इससे क्या करना, ये बकरी हमें दूध के लिए थोड़ी ना चाहिए।
बल्कि इसका इस्तेमाल तो हम बलि चढ़ाने के लिए करेंगे। कल सुबह तक तो ये बकरी भगवान को प्यारी हो जाएगी।
ये बात सुनते ही मानो गोरी बकरी के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। बकरी की आँखों में आँसू आ जाते हैं। माफ़ करना बहन, मुझे अपनी तंदुरुस्ती और खूबसूरती पर बहुत ही घमंड था, मगर मैं ये नहीं जानती थी कि मेरी यही खूबी मेरी मौत का कारण बन जाएगी।
ये लीजिए महाराज आपकी अमानत, आपकी बकरी।
कुछ ही देर में वो दोनों बकरी को लेकर बाबा जी के आश्रम में पहुँच जाते हैं।
बाबा जी की जय। बाबा, हम ये बकरी ले आए।
हम्म अब कल सुबह ही तुम इस बकरी को स्नान करवाकर बलि के लिए हाजिर करना। आज इस बकरी का आखिरी दिन है। ये बात सोचकर ही मुझे रात भर नींद नहीं आई। लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं? बाबा जी का हुक्म टाल भी तो नहीं सकते ना?
दोनों की बातें बकरी बड़े ध्यान से सुनती है और ये जानकर कि बाबा जी के शिष्य उसकी बलि देने के खिलाफ है, उसकी जान में जान आई। चुपचाप मौत को गले लगाने से अच्छा है कि एक बार उससे डटकर मुकाबला किया जाए। बकरी को नहलाने के बाद जैसे ही वो दोनों बकरी को आश्रम की ओर लेकर चलते हैं, तभी रास्ते में बकरी ने उनसे कहा, आप दोनों की बातें सुनकर मुझे ऐसा लगा कि आप दोनों भले इंसान हो, इसलिए मैंने सोचा कि मरने से पहले आप दोनों से एक बात साझा करके ही मरूं।
अच्छा वो क्या बात है?
मैं जानती हूँ कि आज मेरी बलि देकर मुझे मार दिया जाएगा, लेकिन फिर भी मैं आज बहुत खुश हूँ,
अच्छा लेकिन वो क्यों?
क्योंकि मुझे तुम्हारे उस बाबा जी पर हँसी आ रही है। <laughs> बकरी को पहले हंसता और फिर रोते हुए देखकर दोनों को आश्चर्य हुआ। तभी पहले शिष्य ने बकरी से पूछा,
सुनो बकरी, आज तुम्हें मार दिया जाएगा। ये जानते हुए भी तुम पहले हंसने लगी और फिर अचानक ही तुम रोने लगी। ये बात हमें कुछ समझ नहीं आई। बताओ तो तुमने आखिर ऐसा क्यों किया?
ये एक राज की बात है और मेरी मौत के बाद तुम्हें इस बात का पता चल जाएगा।
बाबा जी बाबा जी आज एक अजीब घटना घटी।
कैसी घटना?
ये बकरी आज आप पर ज़ोर ज़ोर से पहले तो हंसने लगी,
इसकी इतनी जुर्रत, ये मुझ पर हँसी।
फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी।
रोने लगी।
और जब हमने उससे इसके बारे में पूछा तो उसने कहा कि ये एक राज की बात है।
राज की बात? कैसी राज की बात?
वो तो इसने नहीं बताया बाबा जी।
ए बकरी, जल्दी से बता, वो कौन सी राज की बात है?
आपको मेरी बलि देनी है तो शौक से दीजिए। <laughs>
ए बकरी, हंस क्यों रही है? जल्दी बता।
सच्चाई सुन पाओगे बाबा? मौत मेरे सामने खड़ी है, लेकिन फिर भी मैं हंस रही हूँ। इसकी सबसे बड़ी वजह है मेरी बलि। जैसे ही तुम मेरी बलि दोगे तो मैं श्राप से मुक्त हो जाऊँगी।
कैसा श्राप और रो किस लिए रही थी?
पिछले जन्म में मैंने एक बकरी की बलि चढ़ाई थी। तब भगवान ने मुझसे नाराज़ होकर मुझे बकरी बनने की सजा दी थी। अब आप मेरी बलि दोगे तो आप श्रापित हो जाओगे, फिर अगले जन्म में मैं इंसान बन जाऊँगी और आप बकरी बन जाओगे। इसी वजह से मैं ये बात सोच सोच कर हंस रही हूँ।
बकरी की बात सुनकर बाबा उसकी बातों में आ गया। उसे अपने अगले जन्म की चिंता सताने लगी। फिर बाबा ने कसम खाई कि वो कभी भी बकरी की बलि नहीं चढ़ाएगा।
शिष्यों, आज से हमारे आश्रम में किसी भी तरह की बलि नहीं दी जाएगी। आज से यह बकरी हमारी प्रिय बकरी होगी। उसको साफ़ सुथरी जगह पर रखा जाए। हर रोज इसको ताज़ा ताज़ा चारा खिलाया जाए। इसको बाहर घुमाने लेकर जाओ और इसकी खूब सेवा पानी करो।
ये अब मैं रोज ताजा ताजा दूध दूँगी। इस तरह उस चतुर बकरी ने मुश्किल समय में किस तरह अपनी अक्ल का इस्तेमाल करके अपनी जान बचाई और समाज को ये आदेश दिया कि मुश्किल घड़ी में हमें घबराना नहीं चाहिए। अपने साहस और चतुराई से हर मुश्किल का सामना डट कर करना चाहिए।